यमुनानगर से एक ऐसा वाकया सामने आया है जहां नजमा हत्याकांड की स्टोरी किसी टीवी सीरियल और फिल्म से कम नहीं है। सब इंस्पेक्टर ने रची अपनी ही पत्नी की मौत की साजिश और इस तरह घटना को अंजाम दिया कि सबको सड़क हादसा ही लगा। दरअसल रेलवे प्रोटेक्शन सेफ्टी फोर्स 9वीं वाहिनी में एसआई अफसर अली को अपनी 30 साल की पत्नी नजमा की हत्या के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। इसी साल 24 सितंबर को रेलवे अंडरपास के नजदीक कार की टक्कर लगने से नजमा की मौत हो गई थी। पहले पुलिस ने इस मामले में हादसे का केस दर्ज किया था। बाद में मृतका के परिजनों ने शक जताया था कि अफसर अली ने ही साजिश के तहत ये हत्या कराई है, जिस पर पुलिस ने हत्या का केस दर्ज करते हुए मामले की तफ्तीश की तो सब पर्दाफाश हो गया।
जाएंगे इनने मर्डर केस ये कराया, ये मर्डर कराया था और हत्या का इसको मतलब वो दे दिया कि एक्सीडेंट वगैरह हो गया ये, और इसने खुद उसको मारा है। इन लोगों में संबंध सही नहीं बनते थे, ये रखना नहीं चाहता था, वो ज़बरदस्ती रहना चाहती थी इसके साथ में कि इसके चक्कर से उसकी लाइफ खराब हुई। ठीक है, कई बार इसके घर वालों आज तक अपने घर लेके नहीं गया। शादी के बाद में लड़की ससुराल जाती है, अपने घर पर कभी लेके नहीं गया।
इसका 2 महीने पहले ट्रांसफर हो गया झारखंड और फिर भी यहीं रह रहा है सर जी।
एक मिनट भाई, एक
आपका क्या नाम है जी?
मेरा नाम है मोहम्मद इदरीस, मैं लड़की का हूँ भाई। और जो मेरा बहनोई जो है, इसका 2 महीने पहले यहाँ से ट्रांसफर हुआ था झारखंड में चक्रधरपुर, लेकिन बीच में जगह पड़ती है मुरादाबाद।
क्या हुआ था?
चक्रधरपुर से यहाँ तो आता है लेकिन मुरादाबाद नहीं जाता है। इसकी प्लानिंग थी तभी यहाँ से नहीं जा रहा था जो, और पूरा प्लान करके उसके बाद में जा रहा था,
और जिस दिन ये एक्सीडेंट ने दिखाया है, हत्या करी है, उसी रात उसको घर जाना था लड़की को, और घर जाती तो उनने कहा था मैं डिलीवरी के बाद आऊँगी।
उसको घर जाना था।
ठीक है, इनने सोचा जब अगर वहाँ चली जाएगी, अगर कोई बच्चा अगर वहाँ हो गया तो उसको मुझे समझ लो फिर पूरा इसको रखना पड़ेगा या उसका खर्चा देना पड़ेगा, जो भी समझ के इनने उसको इनने हत्या का रूप दिया उसको।
तो कैसे पता लगा आपको, कैसे लगा डाउट हुआ?
हमें कैसे पता लगा? इनने किसी हमारे गांव के मेंबर के पास में नंबर था, फिर पंचायत पड़ी थी इनकी, ठीक है, तो उसके पास में इनने मतलब फ़ोन करा कि एक्सीडेंट हो गया है और आईसीयू में भर्ती हैं। हाँ, हमें पता चली, हम वहाँ से चल दिए रात ही में ही। तो हम रास्ता में आए तो उन्होंने हमें बताया कि 3-4 बजे के टाइम पे ख़त्म हो गई वो। ठीक है, हम सुबह 9 बजे तक यहीं पे पहुँचे। उसके बाद में इस बंदे ने एक बार ये नहीं कही हमसे कि हमें उसकी डेड बॉडी दिखा दो या हमें कुछ दिखा दो, मैं उसको एक बार देखूंगा। इस बंदे ने एक बार उसे देखने, 3 दिन हम इन पर रुके रहते, जुमे को चले थे, हफ्ता इतवार को हम गए।
वहीं इस मामले में एसपी कमलदीप गोयल ने कहा कि ये अपने आप में अलग केस है। शुरुआत में हम इसे सड़क हादसा ही मान रहे थे, लेकिन ये मामला कुछ और ही निकला। टीम ने परिजनों की शिकायत के हर पहलू पर जांच की तो ये हत्या की गुत्थी सुलझ गई।
ये अफसर अली नाम से एक आरपीएफ में सब इंस्पेक्टर है। इन्होंने 25 तारीख को एक शिकायत दी थी पुलिस को कि ये और इनकी बीवी नजमा ये यहाँ पे वर्कशॉप के पास वॉक कर रहे थे, तो पीछे से इनकी वाइफ को एक सफ़ेद रंग की गाड़ी ने हिट किया, ब्लैक रंग की गाड़ी ने हिट किया और उस एक्सीडेंट में इनकी वाइफ पूरी तरह से घायल हो गई। तो इसको हमने शुरू में एक एक्सीडेंट का ही केस मानते हुए इसमें एक्सीडेंट के जो सेक्शंस हैं उसमें एफआईआर दर्ज की। लेकिन अगले दिन जो लड़की के परिजन हैं उन्होंने शक जाहिर किया कि जो हमारे ब्रदर इन लॉ हैं उनका हमारी बहन से शुरू से ही संबंध ठीक नहीं थे और हमारी बहन प्रेग्नेंट भी थी, तो हमें पूरा शक है कि हमारे बहनोई ने ही एक साजिश के तहत एक्सीडेंट का रूप दिखा के इसकी हत्या की और उसकी इन्वेस्टिगेशन की जाए। तो हमने उनकी स्टेटमेंट को कानून अनुसार उसमें फिर हत्या की धारा जोड़ी और बाद में फिर कुछ इस तरह के सबूत सामने आए जिससे वो गाड़ी का नंबर पता लगा। तो गाड़ी के नंबर की जांच की गई तो गाड़ी का जो नंबर है वो जो अफसर अली है इसी के गांव से वो गाड़ी मिली। तो जब अफसर अली से पूछताछ की गई तो उसने ये माना कि उसने एक साजिश के तहत अपने कजन्स के साथ मिलके अपनी बीवी की इस तरीके से एक्सीडेंट दिखा के हत्या करवाई।
जानकारी के मुताबिक मृतका और आरोपी का प्यार Facebook से परवान चढ़ा और फिर शादी में तब्दील हुआ, जिसके बाद आरोपी अफसर अली अपनी पत्नी से परेशान था। मूल रूप से उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद जिले के गांव जाफराबाद के अफसर अली यहां आरपीएसएफ में एसआई के पद पर तैनात था और फिलहाल पत्नी नजमा के साथ पृथ्वीनगर कॉलोनी में किराए के मकान में रह रहा था। 24 सितंबर की रात करीब 9 बजे वो खाना खाने के बाद पत्नी नजमा के साथ रेलवे अंडरपास के पास सैर कर रहे थे। तभी तेज गति से कार आई और पीछे से उन्हें और पत्नी को टक्कर मार दी। टक्कर लगते ही वो उछलकर सड़क पर जा गिरे। इस घटना में नजमा गंभीर रूप से घायल हुई थी, जिसने अस्पताल में इलाज के दौरान दम तोड़ दिया था। अब इस मामले में आरोपी को कोर्ट में पेश कर 7 दिन का पुलिस रिमांड मांगा गया है, जिससे कि हत्या में इस्तेमाल कार और अन्य आरोपियों को गिरफ्तार कर सकें। यमुनानगर से सुमिता ओबराय की रिपोर्ट।
आप देख रहे हैं Satya Khabar, सत्य, सटीक, बेबाक।